बहुत छोटी सी, बहुत ही छोटी सी टीप आपको देंगे, जिसका कमाल इतना बड़ा होगा, कि आप बिलकुल हैरान रह जाएंगे तो गोर्ज आपने करना क्या है कि मेकप करने से आदा घंटा पहले आपने मेकप की प्यारी करने है बहुत जादा मेकप मत कीजिएगा, क्योंकि बहुत जादा गर्मी है, लाइट सा नेचर मेकप करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा तो चलिए जल्दी से पॉइंट के तरफ आते करना क्या है, कि जब भी आप बेस सप्टाई करने लगें, मेकप करने से पहले तो आपने तीस मिनट अपने स्किन पर बरफ की मसाज करने है, आइस की, ठीक हो गया, तीस मिनट जिसने बरफ की मसाज कर लिए, उसको मैं गरंटी से लिख के लेती हूँ, कि उसका मेकप कम अज़ कम चार से पांच गहने कहीं भी नहीं जाएगा, उसके बाद वो थोड़ा कि बहुत ज़्यादा गर्मी की वज़ा से उसके बहुत ज़्यादा टेंशन थी, तो उसको इसका इतना अजबरदस रिजल्ट मेल है कि उसकी बेस जहां पर टिकी थी, टिकी ही रह गई, और बहुत अच्छा उसका मेकप रोगा, कि जब आपकी पेस की बुन्याद अच्छ अच्छी मत किजिए, तीस मिनिट निकालें, उसके बाद मौझें मौझें, तीस मिनिट आपने परफ की मसाज करनी है, नहीं तो बीस मिनिट तो मस्ट है, तो जितनी तेर आप इसको टिकाना चाहती है, आप देखेंगे कि आपकी पेस कहीं भी नहीं जाएगी, और इसी वी एक 3X आजाती है, उसको आप अप्लाइ करें क्योंकि इसको बहुत सारी जोगों पर ट्राइ किया गया है, यह इस फामिले के बाद कभी भी आपको परिशान नहीं करते है, तो तीसरे नमबर पर मेरा आपको मश्रा यह है, कि आपकी एक बेस का इस्तेमाल कीजिए, तरह की चीज़े इस्तेमाल करने के शक्रों में पड़ जाएंगी ना, संटर में पर मेक अप की बहुत सारी चीज़ा आती है, और कोशिश यह थे है कि तमाम की तमाम लगा लें, तो यहीं पर आके काम खराब हो जाता है, गर में बहुत जादा लाइट सा मेक अप कीजिए, बरफ के मसाज करने के बाद जब आप पेस को अप्लाइ करेंगी, तो आप देखेंगी कि वे एक दम पे एक दम से आपकी स्किन के साथ चिपट जाए, आपको पसीना नहीं आएगा तो वो खराब नहीं होगी, यहीं पर तीसरी टिप पिलो लिजिए, कि आप जिस बरफ से म तो उस बरफ से आप मसाज करें जिसमें थोड़ा सा मेंथल जो है वो आपने अबा लिया हो या पानी में मिक्स कर लिया फिर उसको जमा के बरफ बना लीजिए, फिर बेस को अप्लाइ करने के बाद आप खाली शाइनर को अप्लाइ कर लीजिए, सब का अपना तरीका तो शेड लगाएगे बिलकुल लाइट कलर का जैसे ब्राउन, लाइट पुपी पिंक, इसके बाद लिए आपके स्कीन के हिसाब से होगाई या ड्रेस के साब से लेकिन शेड बिलकुल लाइट साप लाइगेजिए, उसके बाद सिंप्ली लाइनर और मस्कारा और प्यारा से लाइट लगा लीजिए, या जो लिपस्टिक आपके ड्रेस की साब से, उसके इलावा हल्की से बेंगल स्पैने ज्यादा नहीं और अपना ड्रेस पहनी और बिल्कुल रेडी हो जाएगे, अच्छा सो सेंट लगाईगे, तो बारहल ये सब आपकी मर्जी है, मुझे सरफ म लेसन की तरफ से छुटी आज भी नहीं है, आज की वे लेसन में आपको ये कहना चाहेंगे, कि आपका एक लफ़ज सखम भी लगा सकता है, और मरहम भी बन सकता है, और इसका इफ़्टार आपके पास है, इतनी महने से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना, और हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे ढूडेंगे, तो इसका हल यह है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस बैल के आइकम को क्लिक कर दीजिए, इस तरह हमारे आने वाली तमान वीडियो आप तक पहुंगे। अजय कर दो कर दो कि आप हमारे चैनल को कर दो आप हमारे चैनल को का पहुंगे।